नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी व्याकरण के 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जो आने वाले रीट, सी टेट तथा अन्य सभी टेट एग्जाम्स के लिए जिन एग्ज़ाम में हिंदी पूछी जाती है उनमें ये 10 प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखें और आपको 10 में से आपके कितने प्रश्न सही होते हैं इसका कमेंट आप ज़रूर करें। तो आइए देखते हैं प्रश्न नंबर एक, रचना के आधार पर शब्दों के भेद कितने प्रकार के होते हैं? तो जो रचना के आधार पर जो भेद होते हैं वह तीन प्रकार के होते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। दूसरा प्रश्न है, सलमा घर जाती हैं ये किस प्रकार का वाक्य है? सरल वाक्य, निषेधात्मक वाक्य, आज्ञार्थक वाक्य या इच्छा अर्थक वाक्य? तो सलमा घर जाती है सरल सी बात है, ये सरल वाक्य है। करेक्ट आंसर इसका ए। अगला प्रश्न है, हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? ब्राह्मी, देवनागरी, खरोष्ठी, गुरुमुखी। तो दोस्तों जो हिंदी होती है वो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। ऑप्शन नंबर बी है जो इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, नीचे लिखे वाक्यों में से कौन सा वाक्य मिश्रित वाक्य है? राम के घर पहुंचते ही सीता चली गई, राम घर पहुंचा और सीता चली गई, जैसे ही राम घर पहुंचा वैसे ही सीता चली गई, राम घर पहुंचा सीता चली गई। तो मिश्रित वाक्य का जो उदाहरण है वो ऑप्शन नंबर सी जिसका करेक्ट आंसर है। तो इस वाक्य में जो मिश्रित वाक्य है। अगला प्रश्न है, कर्म के आधार पर, पांचवा प्रश्न है, कर्म के आधार पर क्रिया के भेद कितने होते हैं? तो दोस्तों कर्म के आधार पर जो क्रिया होती है उसका भेद हमें बताना है कितने प्रकार की होती हैं। ऑप्शन नंबर एक है, ए है इसमें दो, बी तीन, सी चार और डी पाँच। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। क्रिया कर्म के आधार पर क्रिया दो प्रकार की होती है, एक को हम सकर्मक क्रिया कहते हैं और दूसरी जो क्रिया होती है उसको हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। तो सकर्मक और अकर्मक दो है जो इसमें क्रियाएं होती हैं। अगला प्रश्न, छठा प्रश्न, जिस मूल शब्द से क्रिया बनती है उसे क्या कहते हैं? धातु, अधातु, परधातु या इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न नंबर छः का जो सही उत्तर है इसका करेक्ट आंसर है धातु। अगला प्रश्न है, चोर उठ भागा वाक्य के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? यह पूर्वकालिक क्रिया है, यह एक नकारात्मक वाक्य है, यह एक प्रश्नवाचक वाक्य है और इसमें से कोई कथन सत्य नहीं। तो ऑप्शन नंबर जो बी और सी तो पहले से ही गलत हो गया, इसमें नेगेटिव बात कोई है ही नहीं और प्रश्नवाचक भी ये नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर है वो पूर्वकालिक क्रिया इसका सही आंसर है, क्योंकि चोर पहले उठेगा और फिर भागेगा तो उसमें दो क्रियाएं साथ में और एक क्रिया होने के बाद में दूसरी क्रिया हो रही है, इसलिए इसमें पूर्वकालिक क्रिया है। अगला प्रश्न है, आठवां प्रश्न, किस वाक्य में निपात का प्रयोग हुआ है? राम के द्वारा मैच खेला गया, तुम कितना सोते हो, श्याम घर जाता है, नेहरू जी को बच्चे भी जानते हैं। तो दोस्तों जो इसका सही आंसर है वो आप लगा ले, सोच ले कि इसका सही आंसर है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। जो निपात होता है वो उस निपात की जो पहचान ये है कि वाक्य में बी, तो, और इस तरह के शब्दों का इसमें प्रयोग होता है तो उनको निपात कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी है जो इसका करेक्ट आंसर है। नेहरू जी को बच्चे भी जानते हैं। अगला प्रश्न है, भगवान करे तुम हो जाओ, कौन सा इच्छावाचक, संदेहवाचक, विस्मयवाचक या संकेतवाचक? सोच लो जल्दी से इसका क्या आंसर होगा। तो इसमें किसी की इच्छा को बताया गया है कि इसमें वक्ता की इच्छा बताई जा रही है कि तुम्हें जो पास हो जाओ, तो ये वक्ता की इच्छा है, इसलिए इसमें इच्छावाचक वाक्य है। जैसे तुम दीर्घायु हो, तुम्हें जो आने वाली रीट एग्ज़ाम में पास हो जाओ, तो ये किसी की इच्छा है, तो ये इच्छावाचक वाक्य है। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, करेक्ट आंसर इसका हमें लगाना है। तो प्रश्न नंबर दस है, नीलकंठ शब्द क्या है? तो नीलकंठ शब्द है ये योग रूढ़ शब्द।